हेलो दोस्तों दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको boss 1115 B S six vehicle के बारे में बताने वाला हूँ। ये जो व्हीकल है ये एक इंडिया का ऐसा व्हीकल है जो कि आपको कार के जैसे फीचर्स के साथ आता है। इसे Ashok Leyland कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और ये बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश और यूरोपियन स्टैंडर्ड के जो व्हीकल्स हैं उनको कॉम्पिटिट करने वाला एक इंडियन कंपनी के द्वारा बनाया जाने वाला व्हीकल है। ये दिखने में बहुत ही स्टाइलिश है और उसके साथ साथ ये हैवी लोड ले जाने में भी सक्षम है। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मेरे आने वाले ऐसे वीडियोज़ आपको मिलते रहेंगे। तो स्टार्ट करते हैं Ashok Leyland Boss 1115 HB BS six model का स्पेसिफिकेशन रिव्यू। दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे बॉस 1115 के कैबिन को। इसमें Ashok Leyland के द्वारा बहुत ही स्टाइलिश और बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल कैबिन, जो कि बॉस कैबिन के नाम से जाना जाता है, ये दिया जाता है। ये डे कैबिन रहता है, इसमें आपको स्लीपर कैबिन की व्यवस्था नहीं रहती। नेक्स्ट मैं बात करूं इसके इंजन के बारे में, तो इसमें आपको Ashok Leyland का जो प्रूवन इंजन है, एस सीरीज इंजन, ये BS6 के साथ इसमें लगता है। इस इंजन में चार सिलेंडर रहते हैं और ये C R S with iGen six technology में काम करता है। जो ये एस सीरीज का इंजन है चार सिलेंडर वाला, ये 150 हॉर्स पावर देता है 2400 आर पी एम में। वहीं बात करूं इसके मैक्सिमम टॉर्क के बारे में, तो ये इंजन साढ़े चार सौ न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है 1250 से 2000 आर पी एम में। तो दोस्तों Ashok Leyland के द्वारा एक बहुत ही ज़्यादा विश्वसनीय इंजन इसमें यूज किया जा रहा है। नेक्स्ट मैं बात करूंगा इसके गियर बॉक्स और क्लच के बारे में। इसमें Ashok Leyland का six speed synchromesh O D G B gear box use हो रहा है। इसमें जो खास बात यह है, इसका जो शिफ्टिंग मैकेनिज्म है ये केबल के द्वारा ऑपरेट रहता है, जिसको कि ड्राइवर के लिए बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल रहता है, उसको ज़्यादा थकान नहीं लगती इस गाड़ी को गियर शिफ्टिंग करने में। वहीं बात करूं क्लच की, तो 330 एम एम डाया का क्लच मिलता है, सिंगल प्लेट वाला ड्राई क्लच रहता है, जो कि क्लच बूस्टर से ऑपरेट रहता है। क्लच ऑपरेट करने में भी ड्राइवर को बहुत ज़्यादा आसानी रहती है इस मॉडल की। दोस्तों नेक्स्ट मैं आपको बताऊंगा Ashok Leyland Boss 1115 के एक्सल्स के बारे में। इसमें फ्रंट में forged I section reverse Elliott type axle लगता है, जो कि बहुत ज़्यादा हैवी लोड ले जाने में सक्षम रहता है। वहीं बात करें रियर एक्सल की, तो रियर में आपको fully floating single speed rear axle मिल जाता है। इसका जो रियर एक्सल रहता है इसका रेशियो 4.56 रहता है। दोस्तों नेक्स्ट हम बात करेंगे Ashok Leyland Boss 1115 BS6 के स्टीयरिंग फ्रेम और ब्रेक के बारे में। इसमें Ashok Leyland के द्वारा बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल पावर स्टीयरिंग दिया जाता है। अगर मैं फ्रेम की बात करूं तो बहुत ज़्यादा हैवी फ्रेम यूज किया जाता है, जिसकी थिकनेस सिक्स एम एम रहती है।
वहीं बात करें ब्रेक्स की तो इसमें आपको एयर ब्रेक्स मिलते हैं और जो एयर ब्रेक्स में पार्किंग ब्रेक की जो व्यवस्था रहती है वो सिर्फ रियर के व्हील्स में रहती है। दोस्तों नेक्स्ट बात करेंगे इसके फ्यूल टैंक के बारे में, तो इसमें आपको 208 लीटर का पॉलीमर वाला फ्यूल टैंक मिलता है जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। इसमें रस्ट वगैरह लगने का कोई चांस नहीं रहता और ये बहुत ज़्यादा मजबूत भी रहता है। और इसमें दूसरा आपको 105 लीटर का टैंक मिलता है, ये भी पॉलीमर का ही बना रहता है। ये डिफरेंट डिफरेंट व्हील बेस में आपको डिफरेंट डिफरेंट टैंक कंपनी के द्वारा दिए जाते हैं। वहीं बात करें एड ब्लू टैंक की, तो 24 लीटर कैपेसिटी का आपको इसमें एड ब्लू टैंक मिल जाता है। दोस्तों नेक्स्ट मैं आपको बताऊंगा इसके टायर्स और इलेक्ट्रिकल्स के बारे में। इसमें Ashok Leyland के द्वारा two thirty five by seventy five R seventeen point five के ट्यूबलेस टायर्स मिलते हैं और आपको optional eight point two five into sixteen sixteen P R के नाइलॉन टायर भी मिल जाते हैं। वहीं बात करें इस गाड़ी के इलेक्ट्रिकल्स की, तो इसमें आपको 12 वोल्ट की बैटरी मिलती है जो कि 120 एम्पियर आवर की रहती है। वहीं बात करें अल्टरनेटर की, तो ये 90 एम्पियर का इसमें Ashok Leyland के द्वारा अल्टरनेटर यूज किया जाता है। दोस्तों नेक्स्ट मैं आपको बताऊंगा इस गाड़ी के वेट और डायमेंशंस के बारे में। इस गाड़ी का जो ग्रॉस व्हीकल वेट रहता है वो ग्यारह हज़ार एक सौ बीस के जी रहता है। वहीं बात करें व्हील बेस की, तो ये आपको चौंतीस सौ चालीस एम एम, उनतालीस सौ चालीस एम एम, पैंतालीस सौ चालीस एम एम और उनपचास सौ चालीस एम एम के व्हील बेस में मिल जाती है। वहीं अगर हम बात करें इसके लोड बॉडी की लोडिंग स्पैन के बारे में, तो आपको 14 फीट, 17 फीट और 20 फीट और जो सबसे लंबा वाला लोडिंग स्पैन रहता है 22 फीट, तो आपको इतने सारे ऑप्शन में Ashok Leyland के द्वारा ये गाड़ी दी जाती है। नेक्स्ट मैं आपको बताऊंगा इस गाड़ी के प्राइस के बारे में। ये गाड़ी आपको मार्केट में अठारह दशमलव जीरो सिक्स से उन्नीस दशमलव दो दो लाख तक मिल जाती है। ये जो मैंने आपको प्राइस बताया ये गाड़ी का एक्स शोरूम प्राइस है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप एग्जैक्ट प्राइस जानना चाहते हैं तो आप अपने नियरेस्ट Ashok Leyland के शोरूम में विजिट कीजिए, जिससे कि आपको एग्जैक्ट प्राइस पता चल जाएगा। ये प्राइस सिटी टू सिटी थोड़ा सा वेरी कर सकता है क्योंकि ये एक्स शोरूम प्राइस है। तो दोस्तों ये था review Ashok Leyland Boss 1115 का। ये अभी BS6 गाड़ी का मैंने आपको जानकारी दिया, आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर आपको भी ऐसा ही कोई वीडियो चाहिए, अगर आप भी किसी गाड़ी, कोई भी गाड़ी हो सकता है, टू व्हीलर हो, फोर व्हीलर हो या बड़ा ट्रक हो, उसका रिव्यू जानना चाहते हैं, उसके बारे में जानना चाहते हैं, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके लिए उसमें डिटेल्ड रिव्यू वीडियो बना के यूट्यूब में अपलोड करूं। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, ऐसे ही मेरे वीडियोज़ को देखते रहिए। Thank you.